Dear Students, Good Morning, Class 7, Subject English, Topic, How to Write Name, नाम को कैसे लिखते हैं? आज हम Grammar का एक Topic पढ़ने जा रहे हैं, How to Write Names, नाम को कैसे लिखें? आप इस कार्य को अपनी Notebook में लिखेंगे और याद भी करेंगे. Now we read. Everyone knows that English and Hindi is language. प्रतेक जानता है कि Hindi और English भाशा है. And script is a medium of language. और script जो है भाशा का माध्यम है. Script, call in Hindi, लिपी. Script को Hindi में लिपी कहते हैं. A script is a mark. With help, we write a letter, word and sentence. A script, एक लिपी. Is a mark, एक चिन है. With, जिसकी साइता से. Help, we write. जिसकी साइता से हम लिख सकते हैं. A letter, एक अक्षर, word, शब्द, and sentence और वाक्य. Letters को Hindi में वर्ण या अक्षर कहते हैं. Word को Hindi में शब्द कहते हैं. Sentence को वाक्य कहते हैं. Next point. Our Hindi script is Devanagri and English script is Roman. हमारी Hindi भाषा की जो लिपी है वो Devanagri है और English की लिपी Roman होती है. चलिए, अब हम अपने topic की और चलते हैं. How to write a name. हम एक नाम को कैसे लिखें? At first, letters. Let's we know. सबसे पहले हम जानेंगे. Letters means word या अक्षर. Letter का अर्थ होता है word या अक्षर. Letters has two kinds. अक्षर दो प्रकार के होते हैं. In English, अंग्रेजी में. Vowel, Consonant. Vowel के अंतरगत A, E, I, O और यू आते हैं. Vowel होते हैं A, E, I, O, U. Consonant. Consonant, Vyajan. Consonants ने B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Vowel पांच होते हैं और Consonant 21 होते हैं तो इंग्लिश लिपी में कुल 26 अक्षर होते हैं. Letters has two kinds. Word के दो प्रकार हैं. In Hindi, Hindi में भी. Hindi में अक्षर को स्वर और व्यांजन कहा जाता है. स्वर और व्यांजन. स्वर अ, आ, ई, ई, उ, उ, री, ए, आ, उ, ओ, आ, आ, ई, आ, आ, अओ, आदी अक्षर जो हैं इनने स्वर कहते हैं. व्यांजन आदी वर्ण जो होते हैं हिंदी में व्यंजन कहलाते हैं यानि कि ऐसे लेकर अउ तक के वर्ण जो हैं उन्हें स्वर कहते हैं और कह से लेकर गया तक के वर्णों को व्यंजन कहा जाता है तो हम नाम में रूल्स के बारे में पढ़ें रूल नमबर एक फर्स्ट लेटर ओफ ए नेव वोटएवर एनी हैज कैपिटल चाहे कोई भी नाम हो उसका पहला अक्षर कैपिटल होता है जैसे राम राम में आर कैपिटल है आर पहला अक्षर है और ये कैपिटल है गनेश जी कैपिटल है जैपूर जे कैपिटल है पंजाब पी कैपिटल है व्यंजन वर्ण के पद या पैर में जब हलंत चिन होता है तो व्यंजन अपूर्ण होता है जैसे क अब क के नीचे एक तिर्चा सा निशान है यह तिर्चा निशान हलंत चिन कहलाता है क के नीचे तिर्चा निशान हलंत है चिन हलंत है तो क क की खड़ी पाई के अंतरगत किसी भी व्यंजन वर्ण के नीचे हलंथ चीन होने पर व्यंजन वर्ण जो है अब अपूर्ण है जब व्यंजन वर्ण में आ मिलने से या मात्रा रूप लगने से हलंथ हट जाता है और व्यंजन पूर्ण हो जाता है जैसे क क के नीचे हलन्थ है प्लस अ अब इस क में अ मिलने से बिना हलन्थ का क बन चुका है क प्लस अ का क प्लस ई की क प्लस उ कू क प्लस उ कू एक्सेट्रा स्वर्वर्ण हमेशा पूर्ण होते है नमबर एक हर व्यंजन के बाद मात्रा आती है किन्तु अंग्रेजी भाषा में नाम के अंत में अ होने पर अ नहीं लिखते जैसे नाम देखिए कमल क प्लस अ म प्लस अ ल प्लस अ जब हमने कमल शब्द के टुकड़े किये हैं क प्लस अ प्लस म प्लस अ ल प्लस अ तो कमल शब्द का जो अंतिम अ है इसे अंग्रेजी भाषा में नहीं लिखा जाता क के प्लस अ ए प्लस म का एम अ का फिर ए ल लै का फिर एल प्लस अ लास्ट में आने वाले ए को हम ए को हम ए नहीं लिखते हैं मो निका मो प्लस ओ प्लस न प्लस इ प्लस का प्लस आ म से म से एम ओ से ओ एन से न से एन छोटी इसे आई का से के और आसे ए मो निका अ को छोड़कर सभी मात्रा रूप लगते हैं स प्लस उ प्लस द प्लस आ प्लस म प्लस आ सुदामा म प्लस अ प्लस ह प्लस ए प्लस श प्लस अ महेश रूल नमबर दो इ बराबर बड़ी इ बड़ी इ के लिए इंगलिश में डबल इ उ के लिए डबल ओ का रूप होता है लेकिन 90% नामों में इ के लिए आई तथा उ के लिए उ का उप्योग भी सही माना जाएगा जैसे कबीर क प्लस अ प्लस ब प्लस बड़ी इ प्लस र प्लस अ कबीर बड़ी इ की मात्रा है इसमें क प्लस अ प्लस ब प्लस इ प्लस र प्लस अ कबीर के ए कबी डबल ई आर कबीर के ए बी आई आर कबीर ये दोनों ही सही है जटायू जप्लस अ प्लस ट प्लस आ प्लस या प्लस उ जटायू जए ए टी ए वाई डबलो ये भी सही है जए ए टी ए वाई यू ये भी सही है इस प्रकार से जिटाईों की पूरी स्पेलिंग पूरी होती है Dear students इसके रूल नंबर 3, 4, 5 और 6 हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे उमीद है कि आपको इतना समझ में आ गया होगा Thank you